नमस्कार, मैं देवेंद्र सिंह बिष्ट आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube चैनल पर। और प्यारे बच्चों, आज हमारे पास कार्यपत्रक संख्या दो है कक्षा आठवीं के लिए हिंदी विषय में चौदह सात दो हज़ार इक्कीस का। और इस कार्यपत्रक में आपको एक कविता आपके लिए दी गई है। बहुत ही सुंदर कविता है जो कि हरिवंश राय बच्चन जी के द्वारा लिखी गई है। और हरिवंश राय बच्चन जी कौन थे? हरिवंश राय बच्चन जी आज के महानायक, आज के महानायक कौन है? अमिताभ बच्चन। तो उनके पिताजी थे हरिवंश राय बच्चन जी, और वे भी एक महान कवि थे, लेखक थे। उनकी कई कविताएँ बहुत सुंदर सुंदर हैं। इसी प्रकार एक बहुत ही सुंदर प्यारी सी कविता आपके लिए आ रही रवि की सवारी नाम से आपके लिए यहाँ पर है, आपके समक्ष आपके कार्यपत्रक पर दी गई है। तो आइए पढ़ते हैं। नव किरण का रथ सजा है, कली कुसुम से पथ सजा है, बादलों से अनुचरों ने स्वर्ण की पोशाक धारी, आ रही रवि की सवारी। बिहग बंदी और चारण गा रहे हैं कीर्ति गायन, छोड़ कर मैदान भागी तारकों की फौज सारी, आ रही रवि की सवारी। चाहता उछलूं विजय कह, पर ठिठकता देख कर यह रात का राजा खड़ा है, राह में बनकर भिखारी, आ रही रवि की सवारी। तो देखिए रवि, रवि किसे कहा जाता है? सूर्य को कहा जाता है। सूरज का पर्यायवाची है रवि, और उन्हीं की जो सवारी है यहाँ पर आई हुई है। सुबह सुबह का समय है, तो उसका देखिए एक बार इस कविता की व्याख्या हम किस तरीके से कर रहे हैं, यहाँ पर हमारे लिए व्याख्या करके भी दी गई है। तो इस कविता में जो कहा गया है वो मैं देखता हूँ, पढ़ता हूँ, आप ध्यान से सुनिए। इस कविता में कवि ने सूर्योदय का वर्णन किया है और सूर्य को राजा के रूप में प्रस्तुत किया है। कवि कहता है कि सूर्य रूपी राजा की सवारी आ रही है, उसका रथ सुबह की किरणों से सजा है। तो सूर्य का जो रथ है वो किससे सजा है? सुबह की किरणों से। जो सुबह की किरणें होती है। रास, रास्ता बाग बगीचों और कलियों और फूलों से सजाया गया है। प्रातःकाल के सूर्य की सुनहरी किरण बादलों के सोने के रंग से रंग देती है। ऐसा लगता है जैसे बादल सूर्य के सेवक हैं। बादल जो है वो सूर्य के सेवक हैं, जो सोने की सुनहरी पोशाक पहने हैं। अब बादलों ने क्या पहना है? सुनहरी पोशाक, यानी कि जब उन पर सुबह सुबह की किरण पड़ती है बादलों पर तो उनकी जो, उनका जो रंग हो जाता है, ऐसे लगता है जैसे सोने का हो। तो बादलों ने पोशाक पोशाक का मतलब होता है कपड़े। तो ऐसा लगता है उन्होंने पोशाक जो कपड़े पहने वो सोने के रंग के पहने हैं, सुनहरे रंग के बने हैं, पहने और वो स्वागत में खड़े हैं सूर्य के। इस प्रकार सूर्य की सवारी आ रही है। प्रातःकाल जब सूर्य सूर्य उदय होता है तो रात के अंधकार से सभी को मुक्ति मिलती है। जब रात के अंधकार से सभी को कब मुक्ति मिलती है? जब प्रातःकाल सूर्य का उदय होता है, सभी को मुक्ति मिलती है। ऐसा लगता है जैसे कोई राजा विजयी होकर अपने रथ पर सवार होकर आया हो। ऐसे लगता है कि सूरज जो राजा है और विजय प्राप्त करके उसने जीत हासिल कर ली हो और वो अपने रथ पर सवार होकर आ रहा हो और अपने राजा को देखकर उनके, उसके पक्षी रूपी बंदी, पक्षी रूपी जो उनके राजा के बंदी है और अन्य सेवक है, जो अन्य सेवक है और पक्षी है, वो जब सुबह सुबह होती है तो एकदम चहचहाने लगते हैं, उड़ने लगते हैं, वो प्रशंसा के गीत गा रहे हैं। आपने देखा होगा कि जैसे सुबह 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 पक्षी चहचहाने लगते हैं, उसी प्रकार वही कहा गया है कि जो पक्षी चहचहा रहे हैं वो गीत गा रहे हैं, प्रशंसा के गीत गा रहे हैं सूरज के लिए। और सूर्य अचानक चंद्रमा की दशा देखकर ठिठक जाता है। जब सूर्य रात का जो राजा होता है चंद्रमा, उसे देखकर ऐसा लगता है वो ठिठक जाता है कि अचानक चंद्रमा की दशा देखकर ठिठक जाता है कि रात का राजा चंद्रमा रास्ते में भिखारी बनकर खड़ा है। जो रात को राज करता है वो रास्ते में भिखारी की तरह दिख रहा है, क्योंकि सूरज की रोशनी में चंद्रमा की जो रोशनी है वो बिल्कुल कम दिखाई देती, दिखाई नहीं देती। दिन में हमें कभी चंद्रमा नहीं दिखाई देता, रात को ही दिखाई देता है, तो इसलिए उसे रात का राजा कहा है। और सूरज जो है वो सुबह दिन का राजा हो गया। अर्थात परिवर्तन संसार का अटल सत्य है। देखिए कितनी बड़ी बात कही है, परिवर्तन संसार का अटल सत्य है। परिवर्तन तो होगा ही, परिवर्तन होने से कोई नहीं रोक सकता। यह एक अटल सत्य है, इसको कोई नहीं मिटा सकता और इसे मानना भी पड़ेगा। इसीलिए कहा जाता है कि कभी भी किसी भी व्यक्ति को घमंड में नहीं रहना चाहिए, अपने संयम से रहना चाहिए, अपने एक ऐसा तरीका होना चाहिए जीवन का। अब देखो, कोई अपने पे गर्व करता है, घमंड करता है, गर्व हो लेकिन घमंड ना हो। घमंड करता है तो उसका भी सूर्यास्त जरूर होगा। आज किसी के पास यदि बहुत अधिक पैसा है और उस वो घमंड कर रहा है कि जी मैं बहुत पैसे वाला हूँ या मैं बहुत ताकतवर हूँ, लेकिन उसको यह भी जानकारी होनी चाहिए कि एक दिन ऐसा आया, ऐसा भी आ सकता है कि जिसको मैं कह रहा हूँ वो मेरे से अधिक पैसे वाला हो सकता है या मेरे से अधिक ताकतवर हो सकता है। इसलिए क्योंकि परिवर्तन संसार का अटल सत्य है। जिस प्रकार रात के अंधेरे में अंधेरे को सूर्य अपनी किरणों से दूर कर देता है, उसी प्रकार मनुष्य के जीवन में सुख और दुख का चक्र चलता रहता है। जो सुख और दुख का चक्र जो है वो चलता ही रहता है। आज यदि दुख है, कोरोना बीमारी पूरे दुनिया में फैली हुई है, सभी ने अपने लोग खोए हैं, सभी दुखी हैं, परेशान हैं, लेकिन इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि सुख भी जरूर आएगा। ऐसा भी दिन जरूर आएगा जिस दिन सुखी होगा पूरा संसार, सुखी होगा। तो इस बात का भी ध्यान रखना कि सुख और दुख जो है एक चक्र है, वो चलता ही रहता है। अतः मनुष्य को आने वाली हर परिस्थिति के लिए तैयार होना चाहिए। और ऐसा भी नहीं है कि फिर दुख नहीं आएगा। भाई सुख और दुख तो इस तो आना ही आना है, इसलिए हर परिस्थिति के लिए आपको तैयार रहना है, इसी में समझदारी है। तो आइए इससे संबंधित प्रश्न हम देखते हैं। सोने की पोशाक पहन किसने पहनी है? तो सोने की पोशाक जो मैंने आपको ऊपर बताया था कि जो बादलों ने पहनी है, क्या पहनी है? सोने की पोशाक। पोशाक मतलब कपड़े। प्रशंसा में कीर्ति गायन कौन कर रहा है? प्रशंसा में आपने देखा कि कीर्ति गायन कौन कर रहा है? जो पक्षी हैं, जो बंदी रूपी पक्षी हैं, सूरज के जो बंदी हैं वो पक्षी हैं, और अन्य जो हैं वो बंदी, वो क्या कर रहे हैं? कीर्ति गायन कर रहे हैं, चहचहा रहे हैं, चारों दिशाओं में उड़ रहे हैं, खूब आसमान में उड़ रहे हैं और चहचहाते हुए उड़ रहे हैं। वो कीर्ति गायन कर रहे हैं कि सूरज आ चुका है, सभी सावधान हो जाओ, सभी जाग जाओ। तो ये उनका कहना है। रात का राजा भिखारी बनकर क्यों खड़ा है? भाई रात का राजा भिखारी बनकर क्यों खड़ा है? रात का राजा कौन है? चंद्रमा है। क्यों? क्योंकि वो सब रात को ही चमकता है, तो उसे रात का राजा कहा गया है। तो भिखारी बनकर क्यों खड़ा है? क्योंकि उसका जो प्रकाश है वो अब खत्म हो चुका है, क्योंकि उससे प्रकाशवान सूर्य अब आ चुका है, सुबह हो चुकी है, अब कहीं चंद्रमा दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए वो भिखारी की तरह रास्ते में खड़ा है। आगे देखिए, सूर्य के तीन पर्यायवाची। तो सूर्य के तीन पर्यायवाची हमने एक तो यहीं पे पढ़ लिया, आ रही रवि की सवारी, यानी कि रवि सूर्य को कही कहा जाता है, साथ के साथ दिवाकर भी कहा जाता है, साथ दिनकर भी कहा जाता है, भानु कहा जाता है, भास्कर कहा जाता है। ठीक है, तो इतने सारे ये मैंने बता दिए, तो आपको तो केवल तीन लिखने हैं, तीन लिखिएगा। अगला है विलोम शब्द लिखिए। रात, रात का क्या होता है? दिन। अंधेरा का उजाला, ये इनके विलोम है। और सोचकर लिखिए कि यदि सूर्य न होता तो क्या होता। ये तो आपको सोचना है, तो थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ, हिंट दे देता हूँ कि आपको कैसे सोचना है कि यदि सूर्य ना होता तो शायद इस पृथ्वी पर जीवन नहीं होता, क्योंकि सूर्य के होने से इस धरती पर क्या है? जीवन है। पेड़ पौधे हैं, जीव जंतु हैं, जितने भी कीट पतंगे हैं, सब कुछ सूर्य की वजह से है। अगर सूर्य न होता तो शायद पृथ्वी आ, क्या होता? बर्फ़ का गोला होता, क्योंकि गर्मी कुछ होती नहीं और ठंड इतनी होती कि हर चीज़ जमी हुई होती। तो ये भी लिख सकते हैं और अन्य कई बातें हैं जो लिखने को, जो आप खुद स्वयं भी लिख सकते हैं। अंत में एक महत्वपूर्ण सूचना कि कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध लड़ाई में सुरक्षित रहने के लिए मास्क ज़रूर पहनें। तो प्यारे बच्चों, ये था आज का कार्यपत्रक कक्षा 7वीं के लिए हिंदी में। इसको ध्यान से पढ़िए, देखिए और अपनी जो कॉपी होगी उसमें आप इसके प्रश्न उत्तर लिखिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए और हाँ, इसको अपने मित्रों के साथ शेयर ज़रूर करें। साथ के साथ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं आगे आने वाली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।